ईरान ने पाकिस्तान में घुसकर एक बार फिर से हमला किया है। जी हाँ, ईरान के सैनिकों ने पाकिस्तान में घुसकर एक बार फिर से कुछ आतंकी ठिकानों को तबाह कर दिया है। तो ये लगातार ईरान के तरफ से हमले हो रहे हैं। कुछ महीने पहले भी ईरान ने हमला किया था उनके कुछ ठिकानों पर, जिसके बाद फिर से दोनों देशों के बीच जो तनाव है एक बार फिर से बढ़ गया है। ईरान के सरकारी मीडिया के हवाले से ईरान इंटरनेशनल इंग्लिश ने बताया कि सैन्य बलों ने पाकिस्तान की सीमा में घुसकर आतंकी संगठन जैश अल अदल के वरिष्ठ कमांडर इस्माइल शाहबख्श और उसके कुछ साथियों को मार डाला। ईरान ने हमला तब किया है जब एक महीने पहले ही दोनों देशों ने एक दूसरे पर मिसाइल दागे थे। तब ईरान की सेना ने सीधे पाकिस्तान में आतंकी संगठन के ठिकाने पर हमला किया था। जवाब में पाकिस्तान ने भी ईरान में रॉकेट हमले किए थे, लेकिन इसमें पाकिस्तान के बलूचिस्तान के लोग मारे गए थे। दरअसल ये मामला 16 जनवरी से शुरू हुआ। 16 जनवरी को देर रात जैश अल अदल पर ईरान ने हमला किया था। पाकिस्तान की सीमा में यह हमला मिसाइल और ड्रोन के जरिए हुआ था। पाकिस्तान ने तब आरोप लगाया था कि हमले में दो बच्चों की मौत हो गई थी। पाकिस्तान ने नाराज़गी जताते हुए 17 जनवरी को अपने राजदूत को वापस बुला लिया था और बाद में पाकिस्तान ने 18 जनवरी को हमला कर दिया था। पाकिस्तान ने दावा किया था कि उसने ईरान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट पर हमला किया है। तब से दोनों देशों के बीच लगातार तल्खियां बढ़ती जा रही हैं। वैसे पाकिस्तान और ईरान ने अपने समझौते की बात की थी और दोनों देशों ने कहा था कि हमारे बीच अब समझौता हो चुका है, सब कुछ ठीक है। लेकिन हाल के दिनों में फिर से हुए इस हमले ने दोनों देशों के बीच समझौते को कटघरे में खड़ा कर दिया है। फिलहाल भारत को गीदड़ धमकी देने वाला पाकिस्तान इस समय फिर से हर तरफ से घिरता जा रहा है और वो खुद इस्लामिक मुल्क ने ही उस पर हमला किया है, जिसका दर्द उसे हमेशा रहने वाला है। फिलहाल आपकी क्या राय है इस पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।